नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के बारे में, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 30 मार्च 2021 मंगलवार का दिन है और चैत्र मास कृष्ण पक्ष की द्वितीया तिथि है। नक्षत्र है चित्रा और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बज के चालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के उनतालीस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह छह बजकर नौ मिनट पे और चंद्रमा गोचर कर रहे हैं तुला राशि पे। आज का जो अशुभ समय होगा वह सुबह आठ बजकर दो मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की, और यह प्रोडक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि के जातकों, आज आपका काम फोकस यानी काम पर फोकस बना हुआ है। आज आपको नई खुशखबरी मिलेगी, आपको करियर में भी मिलेगी, आज आपको बिजनेस व्यापार में भी और घरेलू जीवन में भी घरेलू जीवन में भी नई खुशखबरी मिलने के योग बन रहे हैं। मिथुन राशि के जातकों, आज आपका पूरी तरह से मन काम पर लगा हुआ है। करियर की बात करें तो करियर में बड़ी उपलब्धि हासिल हो सकती है। पहले की अपेक्षा ज़्यादा यानी आपका मन लगेगा करियर में, और कोई परेशानी पहले से ही थी तो वो तमाम परेशानियों का समाधान आज आप निकाल पाएंगे। मिथुन राशि के जातक, आज आपका फोकस बना हुआ है, हर कार्य को पूरा करने की कोशिश करेंगे और प्लानिंग भी करेंगे। नई प्लानिंग आगे चलकर भविष्य में कितना कारगर हो ये प्लानिंग करेंगे। स्टाफ के लोगों को सहयोग प्राप्त होगा, उच्च अधिकारियों को सहयोग प्राप्त होगा मिथुन राशि के जातकों के लिए। आज आपका यानी कि हर कार्य बहुत ही सरलता से हो पाएगा और आज आपके धन के लाभ इनकम के स्रोत बनेंगे। आज आपको आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा। मिथुन राशि के जातकों, कुछ ऐसे क्षेत्र से धन आ सकता है जो काफ़ी समय से सोच रहे थे, यानी कि डबल मुनाफा, जैसे लॉटरी सट्टा, शेयर मार्केट इत्यादि से आ सकता है। मिथुन राशि के जातकों, आज आपका हर कार्य बहुत ही मजबूती से होगा। रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। साझेदारी में बिजनेस व्यापार करते हैं तो अच्छा खासा मुनाफा देखने को मिल सकता है। आज आपके व्यापार में यानी कि धन की वृद्धि होती नजर आएगी। पुराने कार्यों को पूरा करेंगे, पुराने व्यापार को फिर से नए सिरे से शुरुआत करेंगे। और काफ़ी दिनों से जो इनकम में बढ़ोतरी नहीं हो रही थी मिथुन राशि के जातकों, आज आपके इनकम में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। आज आपका मन लगेगा, घर परिवार के साथ खुशियां मनाते नजर आएंगे और बहुत ही अच्छे सुख पलों को याद करेंगे। परिवार के सदस्यों के साथ खुशियां मनाएंगे। घर परिवार में जो सिंगल जातक है उनके विवाह तय हो सकते हैं। आज आपके घर में कुछ धार्मिक कार्यक्रम भी हो सकते हैं। धर्म कर्म के कार्यों में रुचि बढ़ेगी, पूजा पाठ हो सकता है, कथा वार्ता हो सकता है। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि मिथुन राशि के जातकों, सबसे इम्पोर्टेंट कार्य जो काफ़ी समय से रुका हुआ था परिवार की मदद से हो सकता है पूरा। और अविवाहित जातक के तो रिश्ते तय होंगे, उनके मन में खुशियां भी आएंगी, उनके जीवन में एक नए दोस्त की दस्तक हो सकती है।
और देखिए, घर परिवार में कुछ ऐसे कार्य थे जो काफ़ी समय से रुके हुए थे, उन्हें पूरा करेंगे और कुछ ज़रूरत की चीज़ें लाते नजर आएंगे। तो यहाँ पर खर्च भी बढ़ेगा मिथुन राशि के जातकों आज के दिन। और आज के दिन आपके सेहत में सुधार देखने को मिलेगा। आज के दिन मिथुन राशि के जातकों सेहत में प्रॉब्लम जो पहले थी वो अब प्रॉब्लम नहीं रहेगी, धीरे धीरे सुधार देखने को मिल सकता है। और अगर कोई स्किन संबंधी परेशानी थी या बीमारी थी तो वो आपकी दूर होती नजर आएगी। अगर हार्ट में कोई समस्याएं थी या ब्लड प्रेशर में, बीपी की, शुगर की, तो समस्याएं थोड़ी बहुत निजात देखने को मिलेगी। आज आपके पिताजी का सहयोग प्राप्त होगा मिथुन राशि के जातकों। उनके सहयोग से आप कुछ ऐसे कार्य कर सकते हैं जो काफ़ी समय से रुके हुए थे। अगर धन की कमी होगी तो पिताजी की मदद मिलती नजर आएगी। मिथुन राशि के जातकों, आज आपका मन पूरी तरह से अपने कार्य क्षेत्र पर लगा हुआ है। आज आपकी आर्थिक स्थिति में मजबूती देखने को मिलेगी। और साथ ही स्टूडेंट की बात करें तो पढ़ाई पे फोकस बना हुआ है। पढ़ाई पे फोकस इसलिए भी बना हुआ है कि आप इससे पहले खूब सारा जश्न मनाए हैं, दोस्तों के साथ एंजॉय किए हैं। अब आपको अपने एग्जाम का ख्याल रहेगा और पढ़ाई के प्रति आप कोई भी लापरवाही नहीं करेंगे। दोस्तों के साथ घूमने फिरने से बचना होगा। और कंपटीशन की तैयारी में है या किसी इंटरव्यू की तैयारी में है तो निश्चित तौर पे मिथुन राशि के जातकों आपको पूरी तरह से मन लगा के काम करने की आवश्यकता होगी। किसी भी प्रकार की ढिलवाई अपने पढ़ाई के फोकस यानी कि रखना है, नहीं करना है। और मिथुन राशि के जातकों धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, परंतु मेहनत भी करना पड़ेगा आज के दिन। आज आप कर्ज के लिए थोड़ा चिंतित रहेंगे। अगर कहीं कर्ज वगैरह लेना है तो अगर ना ले तो ज़्यादा बेटर रहेगा। पुराने कर्ज चुकता करते नजर आएंगे मिथुन राशि के जातकों। और घर परिवार के साथ साथ दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन में खुशियां रहेंगी, अपार खुशियां हैं, आपस में प्रेम संबंध है, मजबूती है, एक दूसरे के साथ खड़े हुए हैं, मुश्किल घड़ी में खड़े हुए हैं, कंधे से कंधे मिलाकर खड़े हुए हैं। हर कार्य क्षेत्र में एक दूसरे का सहयोग प्राप्त हो रहा है मिथुन राशि के जातकों। और इम्पोर्टेंट काम एक दूसरे के सहयोग से पूरा होता नजर आएगा। अगर आपके यानी जीवन साथी नौकरी पर हैं या व्यवसाय कर रहे हैं तो धन इनकम के स्रोत बनेंगे और नौकरी में पदोन्नत के साथ साथ मान सम्मान मिलेगा और सैलरी में वृद्धि के योग बन रहे हैं। आज प्रेम जीवन में भी मधुरता रहेगी मिथुन राशि के जातकों। आज प्रेम जीवन में इसलिए भी मजबूती है क्योंकि प्रेम संबंधों में नई खुशखबरी आपको विवाह के लिए यानी चर्चाएं हो सकती हैं, ये मिल सकती है। और दाम्पत्य जीवन में संतान को लेकर बड़ी खुशखबरी मिल सकती है, यानी कि आपके घर में नन्हे से मेहमान का आगमन भी हो सकता है या आपके जीवन के साथी के द्वारा नई खुशखबरी मिल सकती है। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो काफ़ी अच्छा है मिथुन राशि के जातकों आज के दिन। और कुछ राजनीतिक क्षेत्रों में अगर जुड़े हुए हैं तो इन क्षेत्रों से अच्छा खासा लाभ देखने को मिलेगा, यानी कि आज बड़ी जिम्मेदारियां मिल सकती है, पुराने मित्रों से यानी कि मुलाकात हो सकती है मिथुन राशि के जातकों। और स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान रखना होगा, हालांकि स्वास्थ्य संबंधी कोई ज़्यादा परेशानी नहीं, फिर भी ध्यान रखना होगा। माता जी के सेहत सेहत में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है। थोड़ा सा पैसे का हल्का फुल्का टेंशन ऐसे हो सकता है कि अगर किसी को आपने दे रखा है और समय पर ना मिल पाए तो थोड़ी सी चिंताएं परेशान कर सकती है, जिसके कारण आपके सर में दर्द हो सकता है, ये परेशानी का कारण बन सकता है। टेंशन ना लीजिए और यानी पॉजिटिव सोच सोचते हुए और आज यानी कि पूरा एंजॉय करिए, खुश मिजाज रहिए मिथुन राशि के जातकों, ज़्यादा अच्छा रहेगा।
हर कार्य को समय पर करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। वैसे करियर में बड़ी उपलब्धि हासिल होगी, उच्च अधिकारियों का सहयोग प्राप्त होगा, किसी मल्टीनेशनल से कंपनी से आपके लिए नौकरी के लिए ऑफर आ सकते हैं। अगर आपने पहले से अप्लाई किया हुआ था तो अब आपकी यह वह अप्लाई मंजूर होगी और बेहतर तरीके से यानी आपको बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। विदेश में जाने का, विदेश में बसने का मिथुन राशि के जातकों आपको खुशखबरी मिल सकती है। साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट काम, विदेशी संबंधी काम जो पूरे होते नजर आएंगे। विदेश से शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। तो कुल मिला के कहा जाए तो मिथुन राशि के जातकों आज के दिन काफ़ी अच्छा रहने वाला है। आज आप हर कार्य को बहुत बारीकी से निर्णय लेकर करेंगे। अगर कोई भी इंपॉर्टेंट निर्णय लेना है तो आपको सोच समझ कर लेना होगा। लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट से भी आज आपको ज़्यादा तो नहीं कह सकते, लेकिन 50% लाभ मिलने के योग बन रहा है, इसलिए ना लगाए तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और शेयर मार्केट या प्रॉपर्टी वगैरह में अगर आपने पहले से निवेश किया हुआ है तो मिथुन राशि के जातकों आज आपको धन लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। साथ ही रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन का काम कर रहे हैं तो अच्छा खासा मुनाफा देखने को मिलेगा मिथुन राशि के जातकों। इसलिए काम पर फोकस तो बना हुआ है, कार्य क्षेत्र पर भी फोकस बना हुआ है, हर कार्य को बड़ी बारीकी से कर रहे हैं, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा मिथुन राशि के जातकों के लिए। तो मिथुन राशि के जातकों आज आपका काफ़ी दिन उत्तम रहने वाला है, काफ़ी ज़्यादा शुभ है, नई खुशखबरी मिल रही है आज आपके बिजनेस व्यापार में, वहीं आपके करियर में भी मिल रही है। तो दिन काफ़ी अच्छा कहा जा सकता है। आज आप यानी कि पुराने मित्रों का सहयोग भी ले सकते हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक रहेगा। मिथुन राशि के जातकों आज आपका शुभ रंग रहेगा यानी कि ग्रीन, हरा, और आपका भाग साथ निभा रहा है 77%। दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।